हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. So guys, my name is Zara. आज की वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है गाइस। इस वीडियो को अगरचे आप ईद से एक दिन पहले करते हो, हैंड्स एंड फीट्स आपके बहुत अच्छे सॉफ्ट नरम और मुलायम हो जाएंगे और ये तीन स्टेप आपकी लाइफ को चेंज कर सकते हैं। सो गाइस, ये बहुत अच्छे स्टेप्स हैं। ऐसे आप अपने ना सिर्फ हाथ पैरों को अच्छा कर सकते हो बल्कि एक ड्रीमी हैंड्स एंड फीट्स बना सकते हो। तो बहुत सिंपल हैं तीनों स्टेप, घर में आपको हर एक चीज़ अवेलेबल मिल जाएगी। आइए जानते हैं कैसे करना है। तो गाइस, पहला स्टेप आपने लेना है एक बाथ टब। अब टब के अंदर आपने नीम गर्म पानी डालना है और उसके अंदर डालना है एक चम्मच शैम्पू, एक चम्मच नमक और एक चम्मच बेकिंग सोडा। इसको सब चीज़ों को मिक्स कर लो। मिक्स करने के बाद एक लेमन को दो पीस में कर लो। पाँच से दस मिनट के लिए अपने हैंड्स और फीट्स को उसके अंदर रखो, पानी के अंदर जो आपने बनाया है रखो। रखने के बाद लेमन से जो है वो आप अपने हाथों पे और पैरों पे स्क्रब करो, नकल्स पे और जहाँ जहाँ से आपको लगता है आपको निशान वगैरह स्पॉट्स वगैरह हैं हैंड्स फीट्स पे। उसके बाद अच्छी तरह से स्क्रब कर लो। दो से तीन मिनट स्क्रब करने के बाद हटा लो लेमन से, ठीक है। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर लो। वॉश करने के बाद टॉवल से साफ़ करो। साफ़ करने के बाद आपने लेने हैं दो से तीन चम्मच शुगर, जो हमारे घर में शुगर होती है। अगर आपके पास ब्राउन शुगर है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो नॉर्मल शुगर ले लो। शुगर के अंदर डालो एक टेबल स्पून कॉफ़ी पाउडर और उसके बाद उसके अंदर डालो हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और उसके बाद आपने उसके अंदर ऐड करना है शहद को। शहद हो तो ठीक है, नहीं हो तो स्किप कर सकते हो। उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लो। फिर दोबारा से आपने लेमन लेना है, लेमन के ऊपर ये सारी चीज़ें लगानी है और अच्छे से स्क्रब कर लो। और ये आपका जो दूसरा स्टेप है, पहला क्लिनजिंग का था, दूसरा जो स्टेप है वो है स्क्रबिंग। तो शुगर की जो स्क्रबिंग होती है, चाहे ब्राउन शुगर हो या फिर वाइट शुगर हो, स्क्रबिंग बहुत अच्छी होती है, आपके स्किन को एक्सफोलिएट करता है और एंटीऑक्सीडेंट होता है कॉफ़ी के अंदर। और कॉफ़ी बहुत अच्छी होती है, तो कॉफ़ी स्किन को वाइटन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है, फाइन लाइंस को ख़त्म करती है। अगर आपके हाथ और पैर बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए हैं, लाइक आपकी जो वेन्स हैं वो नज़र आने लगी है, तो वो भी रिपेयर हो जाएंगी सेकेंड स्टेप से। तो कॉफ़ी काफ़ी अच्छी होती है स्किन के लिए। तो आपने क्या करना है, को अच्छे से स्क्रब करने के बाद पाँच मिनट के बाद अपने जो लगाया है उसे वॉश कर लीजिए। वॉश करने के बाद लास्ट में बारी आती है ब्लीचिंग की। तो ब्लीच कैसे करना है, दस से बीस रुपए की ब्लीच जो मार्केट में इजीली मिल जाती है, पपाया वाली मिले आपको, जो भी फ्लेवर मिले, पीच ब्लीच जो भी आपको मिले, आप कंपनी की ले लो, ओलिविया की ले लो। वैसे ओलिविया की मैं हैंड स्वीट्स पे यूज़ कर लेती हूँ, टेन ट्वेंटी रुपीज़ की आ जाती है, तो वो ले लो। वो लेने के बाद उसके अंदर डालना है आपने एक चम्मच दही।
एक चम्मच आपने डालना है बेसन और उसके बाद आपने डालना है एक चम्मच संदलवुड पाउडर। संदलवुड पाउडर नहीं है तो आप मुलट्ठी का पाउडर भी डाल सकते हो। और उसके बाद इन सब चीज़ों को मिक्स कर लो। मिक्स करने के बाद ये एक बेहतरीन एक बेहतरीन सैलॉन से भी ज़्यादा एक्सपेंसिव और अच्छी ये बनने वाली है ब्लीच। सो गाइस इसको अप्लाई करो। अप्लाई करने के बाद जो ब्लीच का टाइम होता है ten to fifteen minutes hand and feet के हवाले से आपने दो या तीन पैक लेने हैं टेन रुपीज़ वाले, ताकि जो आपके हाथ और पैर हैं वो दोनों कवर हो जाएं, सब कवर हो जाए। क्वांटिटी आपने देख लेनी है। उसके बाद गाइज आप इसको दो से तीन मिनट के लिए ब्लीच को छोड़ दो और उसके बाद इसको अप्लाई करो। अप्लाई करने के बाद दस से पंद्रह मिनट छोड़ो और उसके बाद इसको वॉश कर लो। गाइज इतने सुपर कूल रिजल्ट मिलेंगे, आप यकीन नहीं करोगे। इसको अगर आप करते हो चांद रात पे तो गाइज़ आपकी जो ईद है ना वो मज़ेदार हो जाएगी, क्योंकि बहुत अच्छी है ये। गाइज़ मैं हर बार इसी तरीके से करती हूँ, आप करके देखो, आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है मैनीक्योर पेडिक्योर करें और इतने पैसे भी नहीं होते कि सैलॉन जाएं। ऐसा नहीं है कि हम यूट्यूबर हैं तो हमें भी इतना टाइम मिलता होगा या फिर इतने पैसे हम भी सैलॉन्स में वैसे भी इतना टाइम नहीं होता है, आपको पता है इतना ज़्यादा ईद पे रश होता है। तो गाइज़ इसको ट्राई करो और मुझे फीडबैक दो, इतना यूज़फुल है गाइज़, ये तीनों स्टेप इतने यूज़फुल हैं, आप इसको हफ्ते में एक बार भी कर सकते हो। और हैंड्स एंड फीट्स पे ब्लीच क्रीम को मैं फेस पे ज़्यादा नहीं बोलती हूँ कि आप फेस पे यूज़ करो, लेकिन हफ्ते में एक बार आप हैंड्स फीट्स पे करो, आपको तीनों स्टेप से बहुत सुपर रिजल्ट मिलेंगे। तो इसको ट्राई करो, मुझे फीडबैक दो, अच्छा लगे तो लाइक कर देना और प्लीज़ लाइक कर दिया करो, लाइक करना बिल्कुल फ्री होता है और आप लोग जब लाइक करते हो तो मुझे अप्रिशिएट होता है और मुझे अच्छा लगता है कि और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं और अच्छी से अच्छी आप लोगों के लिए वीडियोस लाती रहूँ। अब मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे से टॉपिक के साथ। और गाइज़ केराटिन के ऊपर मैंने इतनी अच्छी वीडियो बनाई है रिबॉन्डिंग के ऊपर, अगर आपने नहीं देखी है तो जाओ, आई बटन लगाया है, देखो। तो I hope video पसंद आई होगी। अल्लाह हाफिज़।